प्यारे बच्चों, नमो नमः। कक्षा छह की संस्कृत पीयूषम् नामक पुस्तक में आज का विषय है उद्बोधनम्। आइए इसको पहले हम लोग पढ़ते हैं कि यहाँ आपके लिए क्या वक्तव्य दिए गए हैं, जिन्हें, जिन पर हमें अमल करना चाहिए, हमें विचार करना चाहिए। मा कुरु दर्पम मा कुरु गर्वम मा भव मानी मानय सर्वं मा भज दैन्यं मा भज शोकम मुदित मना भव मोदय लोकम मा वद मिथ्या मा वद व्यर्थं न चल कुमार्गे न कुर्वनर्थम् पाहि विपन्नं पालय दीनं लालय जननी जनक विहीनम् तनयं पाठय तनयां पाठय शिक्षय नीतिं दोषं वारय। कुरूपकारं कृत्यमुदारम् अपनय दूरे चित्तविकारम्। मा पिब किञ्चिद् वस्तु निषिद्धं मा भज दुर्व्यसनं प्रतिषिद्धम्। मानय फलमपि व्यर्थं समयं कुरु जगदीश्वर चिंतनं भयम्। तो इस प्रकार से ये श्लोक हैं। आइए अब इसके शब्दार्थ को देखते हैं। माँ मतलब मत या नहीं, कुरु मतलब करो, दर्पम मतलब घमंड, अकड़, गर्वम मतलब अभिमान, भव मतलब हो, मानी मानी का अर्थ है अभिमान करने वाला, मानय का मतलब है सम्मान दो, भज माने रखो, दैन्यम माने दीनता, मुदित मनाम माने प्रसन्न मन, मोदय माने प्रसन्न करो, वद माने बोलो, मिथ्या माने झूठ, व्यर्थम माने बेकार, अनर्थम माने बुरा, पाहि माने रक्षा करो, विपन्नम माने दुखी, लालय माने लालन पालन करो, विहीनम माने रहित को, तनयम माने पुत्र को, तनयाम माने पुत्री को, पाठय माने पढ़ाओ, वारय माने दूर करो, कृत्यम माने कार्य, चित्त विकारम माने मन के विकार दोष को या मन के विकार को, अपनय माने हटाओ, दुर्व्यसनम माने खराब आदत। तो ये जो है यहाँ कुछ शब्दार्थ दिए गए हैं। अब आइए हम लोग इन श्लोकों का अर्थ जानते हैं।
माँ कुरु दर्पम, माँ मतलब नहीं, कुरु माने करो, दर्पम माने घमंड, घमंड नहीं करो। माँ कुरु गर्वम, माँ माने नहीं, कुरु माने करो, गर्वम माने अभिमान, अभिमान नहीं करो। माँ भव मानी, माँ मतलब नहीं, भव माने हो, मानी माने अभिमानी, अभिमानी मत हो, अभिमान करने वाले मत हो। मानय सर्वम, मानय सर्वम मतलब सम्मान दो, मानय माने सम्मान दो, सर्वम माने सभी को, सभी को सम्मान दो। माँ भज दैन्यम, माँ माने नहीं, भज माने हो, दैन्यम माने दीनता, दीनता वाले मत हो, दीनता मत रखो। माँ माने नहीं, भज माने रखो, दैन्यम माने दीनता, दीनता मत रखो। माँ भज शोकम, माँ माने नहीं, भज माने रखो, शोकम माने शोक, शोक मत रखो। मृत मना भव, मृत मना भव माने प्रसन्न मन वाले हो, भव माने हो, मृत मना माने प्रसन्न मन वाले। मोदय लोकम, मोदय माने प्रसन्न करो, लोकम माने सभी को, सभी को, पूरे संसार को प्रसन्न करो। माँ वद मिथ्या, माँ वद व्यर्थम, माँ माने नहीं, वद माने बोलो, मिथ्या माने झूठ, माँ माने नहीं, वद माने बोलो, व्यर्थम माने व्यर्थ की बातें, बुरी बातें मत बोलो। ना न चल कुमार्गे, न माने नहीं, चल माने चलो, कुमार्गे माने गलत मार्ग पर, कुमार्ग पर या गलत मार्ग पर न चलो। न कुरु अनर्थम, न माने नहीं, कुरु माने करो, अनर्थम माने अनर्थ, अनर्थ नहीं करो या बुरा नहीं करो। पाहि विपन्नम, पाहि माने रक्षा करो, विपन्नम माने विपन्न लोगों का, दुखी लोगों का। पालय दीनम, पालय माने पालो, पालन पोषण करो, दीनय माने, दीनम माने दीन दुखियों का पालन पोषण करो। लालय जननी जनक विहीनम, लालय माने लालन पालन करो, जननी माने माता, जनक माने पिता, विहीनम माने जिनके पास माता पिता नहीं है उनका लालन पालन करो। तनयम पाठय, तनयम माने पुत्र को, पाठय माने पढ़ाओ, तनयाम पाठय पुत्री को पढ़ाओ। शिक्षय नीतिम दोषम वारय, शिक्षय नीतिम नैतिकता की शिक्षा दो, दोषम वारय और दोषों को दूर करो। कुरूपकारम कृत्यमुदारम, कुरु माने करो, उपकारम माने उपकार, उपकार करो, कृत्यमुदारम और उदार कार्यों को करो। अपनय दूरे चित्त विकारम, अपनय माने हटाओ, दूरे माने दूर, चित्त विकारम माने मन के विकारों को, मन के दोषों को दूर करो।
माँ पिब किंचित वस्तु निषिद्धम। माँ माने नहीं, पिब माने पीजिए, किंचित भी, जरा भी वस्तु निषिद्धम। निषिद्ध वस्तु को जरा भी मत पीजिए। माँ भज दुर्व्यसनम प्रतिषिद्धम। माँ माने नहीं, भज माने रखिए, दुर्व्यसनम, दुर्व्यसनों को मत रखिए और प्रतिबंधित चीज़ों को मत रखिए। माँ पलमपि व्यर्थम समयम। माँ माने नहीं, पलमप माने पल भर भी, व्यर्थम माने व्यर्थ कीजिए, समयम माने समय को। पल भर भी समय को व्यर्थ मत कीजिए। कुरु जगदीश्वर चिंतनम अभयम। कुरु माने कीजिए, अभयम माने निर्भीक होकर के, चिंतनम माने चिंतन, जगदीश्वर माने भगवान की। निर्भय होकर के भगवान का चिंतन कीजिए। तो इस प्रकार से यहाँ चार उद्बोधन हम सभी के लिए दिए गए हैं, जिन पर हमें अमल करना चाहिए, जिनको अपने जीवन में उतारने का प्रयास करना चाहिए, जिसे हमें मानना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलेंगे इसी पाठ के अभ्यास के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार। जयतु संस्कृतम।